आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे खतरनाक आटोमेटिक मशीन गन एक फोर्टी सेवन की जिस तरह से एक फोर्टी सेवन राइफल ने तरक्की की है शायली कोई और दूसरी राइफल ऐसा कर पाए एक फोर्टी सेवन निशाना लगाने निशाना भेदने और संचालन में बहुत आसान है आए जानते हैं उस शक्सियत के बादे में जिसने बंदूगों की छेत्र में ऐसे करांती की जिसका लोह आज पुरी दुनिया मानती है एक फोर्टी सेवन का पूरा नाम आटोमैटिक क्लाशनी कोई 47 है 47 का मतलब यह राइफल सन 1947 में बनी थी इसको बनाने वाले मिखाईल क्लाशनी कोई थे उन्ही के नाम पर इस गन का नाम बढ़ा क्लाशनी कोई का जन 10 नवंबर 1919 कुरूस में हुआ था बच्पन में उनकी खासियत यहां थे कि जब किसी मशीन को देखते तो उसकी और आकर्शित हो जाते मशीन को खोल कर देखते कि इसके अंदर क्या है गेर वज़ा थे कि साल 1913 में उनने रूस की रेड आर्मी में जगें मिली असन में उनकी लंबाई मुखेदारा की सेना में शामिल होने के लिए नाकाफी थी लेकिन मशीनों के प्रती उनकी ट्रेम ने इस काम में उन्हें इतना निपूर बना दिया था कि उन्हें सेना ने जुश्मन की इस्थितिका पतान लगाने वाली मशीन के नियंतर्ण के लिए रख लिया बाद में वेट टैंक कमांडर तक बने ट्रेनिंग के दौरान मेशीनों के प्रतियूं के जानकारी से प्रवावित होकर उन्हें कई बाद इनाम मिले जटी विशुद के दौरान प्रेंक के संचालन के वक्त वे जखनी हो गया और इसके बाद इन्हें एक अस्पिताल में भीज़ दिया गया इलाज कराने के दौरान उन्हें ने वाहते कुछ भायल सेनिकों की बाते सुनी जो सोवेट हथियारों की बुराइद कर रहे थे पड़ते थे लेकिन गलक्त होने के चलते उन्हें बंदूग चलाने में काफी पजिशानियों का सामना करना पड़ता था कई बार निशाना चुटने या ट्रिगर ना दबने की खब्रे आती थी कुछ लोग क्लाश निकों को सिर्फिरा या सन की समझते थे लेकिन उनकी एधारना बिल्कुल गलत थी रूसी सेना में जनरल का पत पाने वाले क्लाश निकों और सन में एक आविशकारत थे कोई मश्री पाने के बाद उनका दिमाग किसी पड़े लिखे इंजिनियर से भी तेच चलता था जब उन्होंने बंदू बनाने की ठानी तुए सेना का हिस्सा थे इसले उन्हें रेड आर्मी के मुखी तोप खाने निंदेशाले के एम भूमिकाओं में लखा गया साल 1944 में उन्होंने एक गयर से चलने वाला 7.62 mm कार्टे वाला हतियार बनाया यहां M1 Garen rifle से प्रेडित था उसी दौर में एरगई सिनोमो ने एक आविशकार किया सोवियर सेमी आर्टोमाटिक कार्बाइन का इसने क्लाशनिको को बहुत प्रभावित किया यहीं से AK-47 बनने का सफ़र शुरू हुआ साल 1947 में क्लाशनिको ने AK-47 की पहली रैफिल बना दी लेकिन तब इससे माननेता नहीं मिली क्लाशनिको खुद सेना का हिस्सा थे इसलिए उन्हें पतर था कि उन्होंने क्या बनाया है और अपने आविशकार को कैसे रूसी सेना के लिए दिया जाए साल 1949 में रूसी सेना ने उनकी बनाई बन्दूक का अन्भाव किया और इसे भादी मात्रा में बनाने का आदेश दे दिया दूसरी और उनके आविशकार से बन्दूक की शंक्ला शुरू भी AK-47 के बाद AKM, AK-74, AK-101, AK-103, AK-105, AK-12, RPK RPK मशिन गन से भोते गए अब यह सबसे खतनाक और एडवांस गन AK-203 तक पहुच गई है जो भारत में बनाई जाएगी एक आकड़े में ऐसे दावे किये गए हैं कि AK-47 शंक्ला की बंदूकों को अफगानिस्तान के आतंकी संगटन तालिबान ने आतंक फैलानी में सबसे जादा इस्तमाल किया इस बात ने क्लाशनिकों को काफी आहत किया लंबी बिमारी के बाद क्लाशनिकों की डिसमबर 2013 में मौत हो गई अपने मनने के कुछ दिन पहले उन्होंने कुछ लेक लिखा था साल 2014 में एक प्रिश्टिक अकबार ने उनके लेक को छापा जिसका अनुसार वे मार्सिक तोट पर बहुत स्वस्त नहीं थे प्रिश्टिक बिमारी के अलावा वे खुद को उन सब लोगों की मौत का जिमिदार मानते थे जिनकी हत्तियां उनके दोरा बनाएंगे एक गर्म से हुई थी आईए जानते हैं क्यों AK-47 राइफल है इतनी खास 1947 में पहली AK-47 राइफल बनी और 1949 के बाद से आप तक यहां सोवियत और रूसी सेना की स्टेंडर राइफल बनी है अब बनिस्तान से लेकर जिबॉम्बे तक और दुनिया के लटबग 106 देशों के मिलिटरी और कुछ स्पेशल फोस से जाल AK-47 का प्रयोग करती है AK-47 राइफल दुनिया के अकेली ऐसी राइफल है जो किसी भी बातावरन में काम कर सकती है मतलब पानी रेत या मिट्टी कहीं पर भी AK-47 दुनिया की सबसे ज़्यादा अवेज रूप से बेची जाने वाली राइफल है AK-47 गन की लाइफ 6,000 से 15,000 राउंड तक होती है AK-47 की एक मैगजिन में 30 राउंड होते है AK-47 एक गैर संचाली सिलेक्टिव फायर राइफल है सिलेक्टिव फायर मतलब शूटर चाहे तो AK करके फायरिंग कर सकता है या फिर एक ही बार में पूरी मैगजिन खाली कर सकता है आदुनिक AK-47 राइफल पर गनेरेट प्राउंचर भी जोड़ा जा सकता है AK-47 की भेज़न चमता इतनी पावर्फुल होती है कि यहां कुछ दिवारों यहां तक की कार के धातु के दर्वाजे को भेज़ कर उसके पीछे बैठे इंसान को मार सकती है केवल रूस ही दुनिया को AK-47 सप्लाई नहीं करता बलकि तीस अन्य देशों को भी इससे बनाने का लाइसेंस प्राप्त है जैसे भारत, चीन, इसराइल, मिस्र, नाजीरिया जिनमें चाइना सबसे ज़्यादा AK-47 बनाता है इसी भी देश का आम नागरिक अपने पास AK-47 राइफल नहीं रख सकता ऐसा करने पर उससे जेल हो सकती है जितनी मौते आज तक हवाई हमलों राकेट हमलों से भी नहीं हुई उससे ज़्यादा मौत AK-47 से हो चुकी है AK-47 राइफल से हर साल लगबग धाई लाफ लोगों को गोली मारी जाती है AK-47 का नाम गिनीज बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड्स में शामिल है क्योंकि ये दुनिया का सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाला हतियार है आज की तारीक में दुनिया में करीब 10 करोड AK-47 राइफल है मतलब हर 70 लोगों पर एक मिखाई क्लाश्निकों ने अपने सबसे बड़े आविश्कार AK-47 की बिक्री से तभी एक पैसा नहीं कमाया आप हमारा एक वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताए अगले वीडियो में हम जानेंगे किसी और नए ब्राइन के बारे में